स्नेही संगत को साधर प्रनाम एवं सत्संग में सुस्वागतम अत्यंत मनोहर श्री रामचरित मानस के पाथ में गोस्वामे तुलसी दाश्ची ने आगे लिखा है गुरुपत रज म्रिदू मंजुल अंजन नयन अमियत्रिक दोश बिभनजन तेही करी बिमल बिबेग बिलोचन बढ़नेव रामचरित भफ मोचन भावार्थ तुलसी दाश्ची आगे खेहते हैं कि श्री गुरु महराज के चर्णों की रज कूमल और सुन्दर नयनामरित अंजन है जो नेत्रों के दोशों का नाश करने वाला है उस अंजन से विवेक रूपी नेत्रों को निर्मल करके मैं संसार रूपी बंदन से चुड़ाने वाले श्री रामचरित्र का वर्णन करता हूँ पहले पृत्वी के देवता ब्रह्मनों के चर्णों की वन्ना करता हूँ जो अज्यान से उत्पन सब संदेहों को हरने वाले हैं फिर सब गुणों की खान संसमाज को प्रेम सहित सुन्दरवानी से प्रणाम करता हूँ साधू चरित सुप चरित कपासू निरस पिसद गुण मैं फल जासू संतों का चरित कपास के चरित अथ्वा जीवन के समान शुप है जिसका फल निरस विशद और गुण मैं होता है जैसे कपास के डोड़ी निरस होती है संत्र चरित में भी विश्या सकती नहीं है इससे वह भी निरस है कपास उच्छल होता है संत का हरिदे भी अज्यान और पाप रूपी अंदकार से रहित होता है इसलिए वह विशद है और कपास में गुण तंदू होते हैं इसी प्रकार संत का चरेतर भी सद गुणों का भंडार होता है इसलिए भे गुण मैं है जैसे कपास का धागा सुई के किये हुए छेद को अपना तन देकर ढग देता है अत्वा कपास जैसे लोई जाने, काते जाने और बुने जाने का कश्ट सहकर भी वस्तर के रूप में परिणत होकर दूसरों के गुपनिय स्थानों को ढगता है उसी प्रकार संत सोयम दुख सहकर दूसरों के छिद्रों अत्वा दोशों को ढगता है जिसके कारण उसने जगत में वंदनिय यश्प्राप्त किया है मुद्मंगल में संत समाजू, जो जग जगम तीरत राजू, राम भक्ती जहां सुरसरी धारा, सरसरी भ्रहमा बिचार पचारा भावार्थ संतों का समाज, आनंद और कल्यान में है, जो जगत में चलता फृता तीरत राज, अत्वा प्रयाग है, जहां उस संत समाज रूपे प्रयाग राज में, राम भक्ती रूपी गंगाजी की धारा है, और भ्रहमा बिचार का प्रचार सरस्वती जी है विधी निशेद में कलिमल हरनी, करम कथा रवी नंद नी बरनी, हरी हर कथा बिराजती बेनी, सुनत सकल मुद मंगल देनी, थावार्थ विधी और निशेद यह करो यह न करो, रूपी करमों की कथा कल्योग के पापों को हरने वाली सूरे तन्या यमुना जी है और भगवान विश्नु और शंकर जी की कथाएं त्रिवेनी रूप से सुशोबित हैं, जो सुनते ही सब आनंद और कल्यानों को देने वाली हैं सब ही सुलब सब दिन सब देशा, सेवत सादर समन कलेशा, भावार्थ उस संसमाज रूपी प्रयाग में अपने धर्म में जो अटल विश्वास है, वह अक्षवट है और शुब कर्मी उस तीरत राज का समाज अत्वा परिकर है वह संसमाजूपी प्रयागराज सब देशों में, सब समय, सभी को सहजी में प्राप्थ हो सकता है और आदर पूर्वक सेवन करने से कलेशों को नश्ट करने वाला है हमारे साथ इस महत्रपूर्ण सत्समागम में निरंतर मनन कर इसे अधिक्तम उप्योगी बनाते रहे सभी भग्जनों का जीवन अत्यंतानन में हो